दोस्तों, नमस्कार आप सभी का स्वागत हैं। आज मैं आपको एक ऐसी मोटिवेशनल स्टोरीज बता रहा हूँ, जिसे पढ़ने के बाद आपकी उर्चा पहले जैसी नहीं रहेगी। तो चलिए, बिना आपका समय कवाए मोटिवेशनल स्टोरी को शुरू करते हैं। हरीश नाम का एक लड़का था, उसको दोडने का बहुत शौक था, वह कई मैराथन में हिस्सा ले चुका था, परन्तु वह किसी भी रेश को पूरा नहीं करता था, एक दिन उसने ठान लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए, वह रेश पूरी ज़रूर करेगा। अब रेश शुरू हुई, हरीश ने भी दोडना शुरू किया, धीरे टू सारे धावक आगे निकल रहे थे, मगर अब हरीश ठक गया था, वह रूप गया, फिर उसने खुद से बोला, अगर मैं दोड नहीं सकता, तो कम से कम चल तो सकता हूँ, उसने ऐसा ही किया, वह धीर करके वापस उठा लडखडाते हुए आगे बढ़ने लगा, और अंतता वह रेश पूरी कर गया, माना की वह रेश हार चुका था, लेकिन आज उसका विश्वास चरम पर था, क्योंकि आज से पहले रेश को कभी पूरा ही नहीं कर पाया था, वह पर पड़ा हुआ था, क्य कोई परेशानी होती है, तो उस काम को नहीं करते और छोड़ देते हैं, अगर आप एक स्टूडेंट हो, और रोज 10 HR की स्टड़ी करते हो, और किसी दिन कोई परेशानी की वजह से आप पढ़ाई नहीं करते, मगर आपको भले ही 5 HR मिले पढ़ना जरूर चाहिए, हरीश की कहानी से हमें यही सीखने को मिलता है, कि अगर हम लगातार आगे बढ़ते रहे तो एक दिन हम हार कर भी जीत जाएंगे, छोटे-छोटे कदम बढ़ाते जाओ, और आगे बढ़ते जाओ, यही सफलता का नियम है